और सेवा करते हुए स्थिति कैसी होनी चाहिए, वो तो खैर इस बार की पूरा पुरुषार्थी है, इस बार के संडे की मुरली। और बाबा ने एक बहुत अच्छा नया नया तो नहीं मतलब रिमाइंड कराया। ड्रामा के लिए बाबा एक स्लोगन करते हैं, कहते हैं नथिंग न्यू, ड्रामा एक्यूरेट, ये बाबा के स्लोगन है, एक्यूरेट। खुद के परिचय के लिए कहेंगे यथार्थ, लेकिन ड्रामा के लिए कहेंगे एक्यूरेट। इसी तरह ड्रामा का एक और स्लोगन बाबा ने याद दिलाया आज, वेट एंड सी। ये भी एक ड्रामा का स्लोगन है। तो अब कौन सी बातों में वेट एंड सी करना है देखेंगे बाबा के शब्दों में। आठ अठारह छः के महावाक्य है, मीठे बच्चे बाप आए हैं तुम बच्चों की खिदमत करने, सेवा करने। तुम भी बाप समान बन सबकी खिदमत करो। प्रश्न है, ब्रह्मा बाप का कौन सा एक विचार चलता जिस पर शिव बाबा कहते वेट एंड सी, फिक्र मत करो। बाबा का कौन सा विचार चलता होगा? बड़े दिल की बातें बाबा कह रही है आज। बाबा कहते हैं वेट एंड सी। बहुत दिल की बात बाबा ने कही, कुछ चलता है। बाबा का विचार चलता कि समय बड़ा नाजुक होता जाता है, बच्चों को अविनाशी ज्ञान रत्न लेने बाप के पास आना ही है। सब बच्चे आने वाले हैं, तो इतने ढेर बच्चे कहाँ कर रहेंगे, कितने मकान बनाने पड़ेंगे। शिव बाबा कहते वेट एंड सी। <laughs> सब आएंगे, पूरी दुनिया आएगी। उस समय क्या था, सुखधाम भी नहीं था, मेडिटेशन हॉल भी नहीं था, सिर्फ हिस्ट्री हॉल। बाबा कहते वेट एंड सी। और फिर बाबा कैसे निश्चिंत करते, कल्प पहले जैसे आकर रहे थे वैसे ही रहेंगे, तुम फिक्र मत करो, तुम सिर्फ पढ़ते रहो, मन मना भव, तुम्हें कर्मातीत बनने का पुरुषार्थ करना है। तो ब्रह्मा बाबा का वो एंगल का फिक्र है, हमारा कुछ और फिक्र होगा, कैसे होगा, लॉकडाउन है, क्या है, ये है, वो है, बहुत सारे फिक्र है। वेट एंड सी।
नहीं तो ये तो आज का सिचुएशन शिव बाबा ने जैसे कर दिया ना, अब किसी को वहां रुकना ही नहीं है ना, सब जूम पे क्लासेस हो रही हैं।
नहीं वो कोई मतलब पता नहीं ना हमको, ये भी एक ड्रामा का पार्ट है, बाद में भी पता नहीं कौन सा पार्ट है। ये क्लास यहाँ ऑनलाइन तो चलो एक ड्रामा का पार्ट है ना, आगे तो खुलना ही है, भीड़ नहीं लगेगी क्या सेंटरों पर? ऐसे ही साढ़े जूम पे थोड़ी हो जाएगा। प्रैक्टिकल दर्शन के लिए आएंगे नहीं लोग।
वो तो बाद में मधुबन में तो बाबा ने कहा ही है ना।
बाद में मतलब कभी भी हो सकता है वो बाद में।
हाँ वही अभी कभी भी भीड़ लगेगी।
हाँ, कभी भी हो।
पहले आते थे दीदी, सेंटर पे आते ही थे पहले, मधुबन भी जाते थे, वो तो कोरोना की वजह से हो गया ये गैप।
हाँ, तो ये एक ड्रामा का छोटा सा सीन है। अच्छा गीत है तुम्हें पाके हमने, ओम शांति। बाप भी कहते बच्चे ओम शांति, और क्या कहेंगे? बच्चों को कहते हैं बच्चे ओम शांति ततत्वम। हे बच्चों तुम भी शांत स्वरूप हो, तुम भी मास्टर पतित पावन हो। ऐसे और कोई कह नहीं सकेंगे। कहाँ जाता है? जैसे काग वैसे बच्चे। तुम बच्चे भी जानते हो जैसे बाबा वैसे हम। बाप कहते हैं मैं ज्ञान का सागर हूँ, तुम बच्चे भी समझेंगे हम मास्टर ज्ञान के सागर है। गोया <laughs> मास्टर ज्ञान सागर, या तो वैसे कह दो गोया नदियां ठहरे, ज्ञान नदी है। सागर के बाल बच्चे भी होंगे ना, बड़ी बड़ी नदियां भी है, बड़े बड़े तालाब, बड़े बड़े सरोवर भी है। सागर के भी तो नदियां भी तो बहुत बड़ी बड़ी होती, कम थोड़ी होती है। वह है जड़, तुम हो चैतन्य, सागर से निकले हुए हो। कई बच्चे भी इन बातों को समझते नहीं हैं, क्योंकि पढ़ी लिखी तो बच्चियां है नहीं। <laughs> उन दिनों तो नहीं थे ना इतनी बच्चियां। बाबा ने एक बार पूछा था, <laughs> चीनी किससे बनती है, गुड़ किससे बनता है? तो बोला लाल गन्ने से गुड़ बनता है, सफेद गन्ने से चीनी बनती है। <laughs> बच्चियों ने जवाब दिया, बेचारी पड़ी हुई तो है नहीं। अब तुमको कितनी बड़ी बातें समझाते हैं। कितनी जानकी दादी कितनी पढ़ी हुई थी? टेंथ भी नहीं थे,
ये हमने जो कहीं सुना शायद तीन क्लास पढ़े हैं।
तीन क्लास पढ़ी, तीन या चार क्लास है। और प्रकाशमणि दादी टेंथ तक थी कुछ। मम्मा इंग्लिश मीडियम की थी, शायद टेंथ हो गई मम्मा, क्योंकि मम्मा की तो शादी होनी थी ना। हम्म,
दोनों क्लासमेट थे।
हाँ, मम्मा और प्रकाशमणि दादी। <laughs> तो टेंथ है। दा, दादी नहीं है, दादी नहीं थी। वर्ल्ड को, वर्ल्ड क्या है, globe trotter, third third class, third standard.
तो दीदी मम्मा की शादी मम्मा की शादी तो नहीं हुई?
नहीं, एंगेजमेंट शायद हो गया था, ऐसा ही कुछ है।
हम्म।
इन द सेंस देख रहे थे, बड़ी थे ना मम्मा।
हम्म। हम्म।
तो बाप कहते हैं बेचारी पड़ी हुई तो है नहीं। पानी के सागर से पानी की नदियां निकलती है। मनुष्य बहुत बढ़ते जाते तो पानी भी बहुत चाहिए। कितने कैनल्स आदि बनाते रहते हैं। तो तुम बच्चों को उठते बैठते चलते फिरते यही ख्याल रखना है कि हम इस पतित दुनिया को पावन बनाते हैं। गीत में भी कहते बाबा हम आपसे विश्व की बादशाही का वर्षा लेते हैं, यह हमसे कोई छीन नहीं सकेगा। इक्कीस जन्म ये राजाई कायम रहेगी। बेहद का बाप आकर बेहद का राज्य भाग्य देते हैं। राज्य भाग्य चलाने के लिए, चलाने के लायक बनाते हैं, पवित्र बनाते हैं, बुलाते भी है पतित, हे पतित पावन आओ। यह कोई कृष्ण को नहीं बुलाते हैं, पतित पावन जो कहते हैं कृष्ण को नहीं कहते हैं, निराकार भगवान को बुलाते हैं। जब कहते हैं पतित पावन तो कृष्ण बुद्धि में याद नहीं आता है, परमात्मा याद आता है। बाप आकर हर एक बात समझाते हैं। अभी तुम बच्चे सम्मुख बैठे हो, यह कोई साधु संत नहीं है। तुम जानते हो निराकार शिव बाबा इस ब्रह्मा तन में प्रवेश कर हमको पढ़ाते हैं। एकदम क्लियर सबको? निराकार परमात्मा ब्रह्मा तन में आकर प्रवेश कर समझाते हैं। गायन भी है परमपिता परमात्मा ब्रह्मा तन द्वारा आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना करते हैं। विनाश स्थापना के बाद ही हुआ है, इससे सिद्ध है कि पुरानी दुनिया में आते। अगर विनाश मतलब स्थापना के बाद विनाश हुआ, पहले विनाश हुआ? स्थापना, पालना, विनाश, विनाश, स्थापना, पालना, या स्थापना, विनाश, पालना।
हम्म, स्थापना विनाश पालना।
स्थापना विनाश पालना।
तो अगर विनाश स्थापना विनाश के बाद हुआ, विनाश के बाद तो फिर नई दुनिया आई, इसके मतलब उसके पहले स्थापना हुई, तो विनाश स्थापना के बाद ही हुआ है।
विनाश स्थापना पालना।
इससे सिद्ध है कि पुरानी दुनिया में आते, नई दुनिया ये पालना वाला फेज है, ब्रह्मा का पालना के फेज है, बच्चे की पालना हो रही है, तो इसका मतलब क्रिएट होगा तभी तो पालना हुआ। क्रिएट कब हुआ? तो क्योंकि सतयुग के पहले विनाश हुआ, तो विनाश के पहले क्रिएट हुआ होगा ना, तभी तो फिर उसकी पालना हो रही है। कितना लॉजिकल ज्ञान है।
पालना तो विष्णु बन के करेंगे ना, स्थापना करी ब्रह्मा ने,
हम्म, तो विष्णु कौन थे?
यही ब्रह्मा।
तो बस बात एक ही,
हाँ हाँ
ब्रह्मा सो विष्णु, विष्णु सो ब्रह्मा सो हम।
तो ब्रह्मा।
तो सतयुग में एक धर्म था, तब अभी तो अनेक धर्म है। एक धर्म वाले देवी देवताओं की निशानी चक्र आदि है। इन लक्ष्मी नारायण को कहते ही है विश्व के मालिक, स्वर्ग का मालिक सो विश्व का मालिक हो गया। ये बातें अभी तुम बच्चों की बुद्धि में बैठी है। अब आप कहते बच्चे मन मना भव, ये बच्चों को घड़ी घड़ी सावधानी मिलती है। बाप को और वर्षे को याद करो, ये भूलो मत और पॉइंट्स भूल जाती है, ये तो मुख्य है ना। बाप और वर्षे को याद करो, बाप ही पतित पावन है, कुछ भी नहीं करना है, बाप को याद करो। हम्म, ये पुरुषार्थ आज का यही पुरुषार्थ है, अगर समय मिला तो बताएंगे। अपने सारे काम बाबा को बोलो, बाबा ये तुम करो, ये तुम करो, ये तुम करो, ये तुम करो, मेरे को क्या करना है, मुझे सिर्फ आपको याद करना है। बाकी यहाँ वाली ड्यूटी आपकी, आप वाली ड्यूटी याद करने की ड्यूटी मेरी। आज पूरे दिन ही पुरुषार्थ करो, यूज करो ना बाबा को। हम्म, जो भी पेंडिंग लिस्ट है ना, अभी आठ बजे ये करना है, साढ़े आठ बजे ये करना है, नौ बजे ये करना है, तो बाबा कहते हैं हम्म, तुम समझ, अब यह युक्ति बताते पावन बनाने की, पावन होने की। निराकारी दुनिया भी पवित्र है, साकारी दुनिया भी पवित्र है, अपवित्र पतित दुनिया यह है। वह है आत्माओं की निराकारी दुनिया, वह है ब्रह्मा विष्णु शंकर की आकारी दुनिया। वह देखो बाबा इधर नीचे बैठे ना सामने हमारे, हम्म, सामने दिखाई दे रहा है ना बाबा। बाबा कहते देखो वह है निराकारी दुनिया, फिर वह है <laughs> आकारी दुनिया। हाँ, दिखाई दे रहा है बाबा जो कहते हैं। सतयुग में कितनी छोटी सृष्टि होती है, वहां है ही एक धर्म। बाकी मनुष्य जो कहते कि वहां भी दैत्य आदि थे, ये सब है झूठ। तुम समझते हो नई दुनिया की स्थापना पुरानी दुनिया का विनाश गाया हुआ है। सबका विनाश होगा और सतयुग हेवन की स्थापना होगी। तुम भी बाप के साथ खिदमत कर रहे हो, बाप भी आते ही है बच्चों को बच्चों की खिदमत करने। यह है बेहद की बात, बेहद का बाप। देखते हमारे बच्चे बहुत दुखी हुई है तो तर, जरूर तरस पड़ेगा ना। वह है ही रहम दिल बाप। अभी तो सारी दुनिया में अशांति है, एक बाप के सिवाय और कोई शांति दे न सके। हठयोगी भी अथा है, आत्मा के लिए कह देते वो निर्लेप है, मनुष्य को उल्टी बातें सुना देते हैं। वास्तव में आत्मा की सफाई चाहिए, आत्मा में ही खाद पड़ी है और किसको पता ही नहीं है, कहते भी है ये पाप आत्मा है।
आत्मा के लिए कहते हैं ना वर्ड्स, पाप आत्मा, पुण्य आत्मा, देवात्मा। तो फिर सारा ऊपर नीचे जो हुआ वो आत्मा में हुआ। शरीर को क्या प्रॉब्लम है? शरीर का क्या प्रॉब्लम है? गलत गलती भी उसने की, आत्मा ने की। सारा डिसाइडिंग फैकल्टी आत्मा है, तो इसलिए उसी का नाम रखा है ना। तो इसका मतलब चेयरमैन कौन हो गई? कंपनी डूबती है तो दोष किसको देते हैं? एम्प्लॉइज को देते हैं? असिस्टेंट मैनेजर्स मैनेजर्स को देंगे? किसको देते हैं भाई? चेयरमैन को। तो आत्मा को ही तो पाप आत्मा पुण्य आत्मा कहते हैं। तो इसका मतलब करने वाला, करना ही कराने वाला आत्मा है। अगर पापात्मा आत्मा कही तो आत्मा कर रही है ना सब कुछ। तो बहुत पाप करते हैं। ये महात्मा है, पुण्यात्मा है, ऐसे नहीं कहेंगे। हाँ, खाली एक बात नहीं कहेंगे, महान परमात्मा है। देखो कितनी गहरी बात बाबा ने आज डिस्क्लोज कर दी, अगर समझ में आई है तो। आत्मा के लिए अलग अलग वर्ड्स है, हाँ, क्योंकि आत्मा ये सब करने की, करने का पार्ट है आत्मा में, कर सकती है। परमात्मा के लिए ये वर्ड्स कुछ आते ही नहीं है। परमात्मा कह दिया, इसका मतलब हर तरह से वो महान है। उनके लिए नहीं बोलना पड़ता है महान परमात्मा, महान, या कोई वर्ड यूज नहीं करना पड़ता है। परमात्मा वर्ड मतलब ही बेस्ट, हाईएस्ट, हाईएस्ट तो है ही परम, बट बेस्ट।
सुप्रीम।
तो इसलिए आत्मा में चेंजेस है, परमात्मा में नहीं है।
वो पूर्ण है ना तो उसमें तो कुछ होता ही नहीं है वो हमेशा ही कंप्लीट रहता है।
हम्म। तो सन्यासियों के लिए कहेंगे पवित्र आत्मा, क्योंकि सन्यास किया हुआ है। अब आप समझाते आत्मा को पवित्र बनाने वाला शिव पर सिवाय एक बाप के और कोई हो नहीं सकता। पतित दुनिया में पावन आत्मा कोई हो ही ना सके। अभी सैपलिंग लगता है, धीरे धीरे वृद्धि होती जाती है। ये तो छोटे छोटे मठ पंथ आदि टाल टालिया है, उनमें कोई मेहनत थोड़ी लगती है। अनेक प्रकार के मंत्र देते हैं, किस्म किस्म के मंत्र देते हैं। यह भी वशीकरण मंत्र है जिससे तुम पांच विकारों पर जीत पाते हो। राम राम का मंत्र जपते हैं, इससे फायदा तो कुछ भी नहीं। यहाँ तो बाप कहते वशीकरण हमारा मंत्र है। ये देखो दुनिया में मंत्र जाप वैसे ही अपने आप में महान है, और फिर किसी को वश करने का जाप हो तब तो बहुत ही पावरफुल है। बाबा कहते हैं मन मना भव, ये वशीकरण मंत्र है। कौन वश में होता है इसमें? उसमें वशीकरण मंत्र नॉर्मली जैसे किसी को आपको एकदम इन्फ्लुएंस करना ना, ये जादू लोग बहुत यूज करते हैं, जादू मैजिक मैजिशियंस।
किसी को आपको वश में करके रखना है। जैसे कभी कहीं होता है ना घरों में, ये वो युगल होता है बहुत ही मतलब मदर इन लॉ के अंडर में होता है या कुछ, तो वो बेचारी वो बहुत तंग आती है, वो कहती, वो फिर इन लोग इस तरह के बताते कि ये कुछ ऐसा मंत्र उसने पढ़ा हुआ है सास ने, ऐसा मतलब कहने का भाव कि किसी को वश करने वाला होता है वशीकरण मंत्र। और हम हमको भी वशीकरण मंत्र मिला है, और हम किसको वश कर रहे हैं? मन को और शिव बाबा को, बस। आत्माओं को वश नहीं करते। इसको कर लिया ना, आज का संदेश बहुत अच्छा है। अगर इसको कर लिया, बाबा को कर लिया, तो पूरी दुनिया को कर लिया। आज हम सुनेंगे मोहिनी बहन का संदेश, तो बहुत पावरफुल। बाबा ने ये कहा, ये है वशीकरण मंत्र। राम राम का मंत्र जपते हैं, इससे फायदा तो कुछ भी नहीं है। यहाँ तो बाप कहते हैं मुझे याद करो तो तुम्हारे पाप नाश हो जाएंगे, तुम पवित्र आत्मा बन जाएंगे। याद को योग योग कहते हैं। भारत का प्राचीन योग बहुत मशहूर है, इस योग से तुम विश्व पर जीत पाते हो। भारत का राजयोग बहुत नामी ग्रामी है, एंशियंट योगा नाम कहते हैं ना राजयोग। ये बाप के सिवाय और कोई सिखा न सके। ब्राह्मण कुल भी जरूर चाहिए। इसको कहा जाता है, इस ब्राह्मण कुल को कहा जाता है सर्वोत्तम ऊंच ते ऊंचा ब्राह्मण कुल। अभी तुम ब्राह्मण हो, फिर उथल खाएंगे। बाजोली खेलते हैं ना, शूद्र से ब्राह्मण बने हो, फिर देवता क्षत्रिय। तो अब बाप समझाते हैं, मीठे मीठे बच्चों, बहुत थोड़ी बात है, बच्चे बाप की याद में रहो। चलो एक सेकंड, सामने बाबा ले लो पावरफुल दृष्टि बाबा की मुझ आत्मा पर। ओके जी, तो बाबा कहते बहुत थोड़ी सी बात है, बस बाप की याद में रहो। यह तो बुद्धि में है ना, बाबा हमको चौरासी जन्मों का राज बता रहे हैं। चौरासी लाख अथवा चौरासी जन्मों का हिसाब तो चाहिए ना। 84 जन्मों का तो मैंने हिसाब बता दिया भाई, मैंने शिव बाबा ने कहा 84 जन्म होते हैं, मैंने हिसाब बताया। अच्छा, जिन्होंने 84 लैक्स बोला है उनके पास जाओ, बोलो इन हिसाब बताओ फिर। इस 84 लैक्स कहाँ से आया? पूछा कभी किसी को?
किसने पूछा? सुमन बहन कहाँ है? पूछा नहीं?
वो लोग बता ही नहीं सकते हैं।
तो फिर कैसे आपने कैसे बिलीव किया? वो बता <laughs> नहीं सकते,
<laughs> उनको मालूम ही नहीं है, खुद को ही नहीं मालूम।
मालूम भी नहीं ना।
उन्होंने तो सब कुत्ते बिल्ली वगैरह सब में बता रखा है ना, मच्छर मक्खी सब में आत्मा जाती है।
नहीं, वो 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 सब ठीक है, लेकिन टोटल बताए ना 84 लैक्स। हम ये नहीं बोल रहे, मान लिया, सारों को मान लिया।
फिर तो भी नहीं होता है गिनती।
एनीवे फिर बाद में बाबा कहते हैं हाँ,
हम्म।
तो चौरासी का तो हिसाब मैं बताता हूँ। अब चौरासी लाख का तो कोई हिसाब बता ना सके। आत्मा ही ऊपर से आती है पाठ बजाने के लिए, सतयुग से लेकर कलयुग अंत तक आती है, आती ही रहती है, हर एक अपना अपना पाठ बजाती रहती है, ये बताया। अच्छा, पॉपुलेशन इतना बड़ा कैसे वो बताओ। आत्मा तो शरीर छोड़ती मतलब मरती नहीं है, तो आज कम है कल जा, कल कम था आज ज्यादा है, ये कहाँ से आया? इसका हिसाब, इसका आंसर बताओ। क्योंकि आत्मा तो जाती नहीं ना, मरती तो है नहीं, तो गई कहाँ थी आत्मा फिर? बहुत सारे अनआंसर्ड क्वेश्चंस है, हमने कभी पूछा नहीं, ऐसे ही हाँ हाँ करते गए। इन बातों को मनुष्य मात्र नहीं जानते हैं, एक बाप ही जान सकते हैं। मनुष्य को अपना कभी परम पिता गॉड फादर नहीं कहा जाता है। तो हर एक आत्मा अपना अपना पार्ट बजाती है। ये सबसे दादियों को, मम्मा को, ये सबसे बड़ा, हर आत्मा का अपना अपना पार्ट है। मेरे जैसा इसका पार्ट हो जाए, एक ड्रामा में एक जैसा पार्ट दो तीन जनों का हो जाए, <laughs> वो देखने की इच्छा नहीं करेंगे। इसका अलग पार्ट, उसका अलग पार्ट है, तभी तो देखने जाते। गॉड फादर कहने से फिर निराकार शिव तरफ बुद्धि जाती है। जीवात्मा का बाप तो होगा ना। आत्मा एक शरीर छोड़ दूसरा लेती है। निराकार बाप का नाम शिव है। तुम्हारा भी एक ही नाम है आत्मा। फिर शरीर में भिन्न भिन्न नाम पड़ते हैं। परम पिता परमात्मा भी शरीर में आकर ज्ञान सुनाते हैं। शरीर बिगड़ थोड़ी सुनाएंगे। तो बाप समझाते, इनका तो अपना नाम है, इनका, हम्म, इनका सामने ब्रह्मा बाबा है ना, मेरा शरीर का तो कोई नाम ही नहीं है। बाबा कहते मेरा शरीर का तो नाम ही नहीं है, क्या बोलेंगे हम बच्चे? बाबा आपको शरीर ही कहाँ है ना, मैं पुनर्जन्म में आता हूँ, मैं इनमें प्रवेश करता हूँ। इनको भी मालूम नहीं, इनको भी मालूम नहीं पड़ता है बाबा ने कब प्रवेश किया, कोई तिथि तारीख नहीं। गुलजार दादी की तन में बाबा आते थे, पता चलता था?
किसने देखा? बोलो गुलाब भाई।
तो शब्दों से पता लगता है, वैसे पता नहीं लगता है।
हम्म, दादी वतन में जाती वो पता चलता है, बाबा कब आते वो पता थोड़ी चलता था। हम्म, तो बाबा कहते हैं मैं इनमें प्रवेश करता हूँ, मैं, हाँ मैं आता हूँ, इनको मालूम नहीं पड़ता है, कोई तिथि तारीख नहीं है। ब्रह्मा बाबा का तो खैर पता ही नहीं चलता था क्योंकि बाबा वतन में जाते ही नहीं थे, बाबा तो एक्टिव थे शिव बाबा के दौरान, शिव बाबा आते थे उस दौरान भी कोई तिथि तारीख ही नहीं। हाँ मैं कल्प के अंत अर्थात रात में आता हूँ, अभी रात है ना, यह है ही पतितों की दुनिया, मैं आता हूँ पावन दुनिया अर्थात दिन बनाने। यह भी नहीं जानते कि बाबा ने कब प्रवेश किया है। हाँ विनाश साक्षात्कार किया, बहुत ध्यान में जाते थे, वो कोई तिथि तारीख वेला नहीं निकाल सकते। कृष्ण को भी पूजते हैं, जैसे दुनिया में होता है ना, ध्यान में जाते थे तो वो ईरा बताते कि इस समय ये मतलब हुआ, ये साक्षात्कार हुआ उस पीरियड में, बहुत जाते थे। तो कृष्ण को भी पूछते हैं, उनको उनका रात्रि को जन्म दिखाते हैं, किस समय कितने मिनट आदि, यह भी तो कित, किस समय कितने मिनट आदि सारा निकालते हैं। श्री कृष्ण का जन्म, बाप कहते हैं मैं तो हुई निराकार, जैसे और मनुष्य जन्म लेते वैसा मेरा जन्म थोड़ी होता है, मेरा तो दिव्य अलौकिक जन्म है, मैं इनमें प्रवेश करता हूँ फिर चला जाता हूँ। क्यों? अब सुनो कितना अच्छा बाबा ने कहा, बैल पर सारा दिन सवारी थोड़ी करते हैं, गाड़ी में सारा दिन थोड़ी बैठोगे, पता है आपकी गाड़ी है, जब चाहिए तब बैठो, बैठते हैं ना, वैसे ही बैठते। मुझे कब आते बाबा, मुझे जिस समय बच्चे याद करते मैं हाजिर हूँ। सुना, देखो भगवान कहता है, क्या स्टेटमेंट कहा, बोलो दीपिका बहन, क्या बोला? मुझे अंडरलाइन,
जब बुलाते तब आता है।
हाँ मुझे जिस समय बच्चे याद करते मैं हाजिर हूँ।
हाजिर हजूर हूँ।
हाजिरा हजूर, अभी याद कर लो, अभी हाजिर है।
हाजिर
ये बच्चे ने अपने घर में वहां याद किया, सब सबके लिए हाजिर है, इसलिए तो बहु रुपया है। तो बाबा कहते हैं, बाप आकर बच्चों से मिल-, मिलते हैं और हम सभी अनुभव करते हैं ना, देखो बाबा मेरे साथ था, बाबा मेरे ये काम किया, ये किया, ये किया।
हाँ, सारा दिन इसमें बै, नहीं बैठ जाता हूँ। बाप बाप आकर बच्चों से मिलते, गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग करते, जैसे मनुष्य एक दो में मिलते हैं ना, राम राम व नमस्ते करते हैं। ये तो रूहानी बेहद का बाप समझाते, मैं तुम सब बच्चों का बाप हूँ, तो शिव बाबा की संतान तुम सब आत्माएं भाई भाई हो। ये खुशी का पारा चढ़ना चाहिए कि बेहद का बाप आया हुआ है, हमको बेहद का वर्षा दे रहे हैं। बच्चों को देख बाप को भी खुशी होती है ना, बच्चों को देख, ढेर बच्चे हैं, बच्चे जानते हैं हमको बाबा स्वर्ग का मालिक बना रहे हैं, राजा ही देते हैं। प्रजा भी तो कहेगी ना कि हमारा राज्य है। जैसे भारतवासी कहते हैं कि ये हमारा भारत देश है, राजा प्रजा दोनों कहते हैं हमारा देश है। तुम बच्चे जैसे प्रजा भी कहते हैं ना हमारा देश, और राजा भी कहते हैं, तो तुम बच्चे फिर स्वर्गवासी बनते हो। देखो बाबा ने कितना अच्छा स्वर्ग का मालिक बाबा बना रहा है, तो वो स्वर्ग के लिए अपनापन, जैसे राजा भी कहेगा मेरा देश मेरा, और प्रजा भी कहती है, इसी तरह सतयुग में स्वर्ग का मालिक, वो मालिक की फीलिंग सबको होती है, मेरा सतयुग मेरा है। मालिक का मतलब क्या, मेरापन। तो ऐसे नहीं भाई उसका है, हमको क्या करना है, वो राजा जाने ना, ये प्रॉब्लम हो रही है राजा जाने, सबको अपनापन है। This is called leadership. Company में रूल करना, एक एक टीम वर्क करना जिसमें सभी आत्माओं को लगे मेरी कंपनी है, मेरा परिवार है, इसको कहेंगे रूलिंग, इसको कहेंगे लीडरशिप। इसलिए देखो बाबा ने अच्छा एग्जाम्पल दिया। बच्चे जानते हैं हमको बाबा स्वर्ग का मालिक बना रहे, राजा ही देते, प्रजा भी कहेगी हमारा राज्य, जैसे भारतवासी कहते हैं ये हमारा भारत देश है, राजा प्रजा दोनों कहते हमारा देश है। तुम बच्चे नरकवासी हो फिर स्वर्गवासी बनेंगे। बाप को और वर्षे को याद करना है, और कोई तकलीफ बाबा नहीं देते। रहना भी गृहस्थ व्यवहार में है। देखो कभी बाबा ने नहीं कहा निकलो यहाँ से, हाँ, ब्रह्मा कुमारी या घर बार छुड़ाती है। कौन से स्टेटमेंट है यहाँ? अभी तक तो कोई स्टेटमेंट नहीं आया। सुना कितने सालों में कोई स्टेटमेंट? बाबा कहते रहना भी गृहस्थ व्यवहार में है, यहाँ कर थोड़ी रहना है। सब यहाँ भाग कर आए तो इतना इतने सबको बाबा कहाँ रख सकते? इतने सब ढेर बच्चे एक ही बार कैसे इकट्ठे हो सकते? सब सेंटर्स के बच्चे एक ही बार इकट्ठे मिल कैसे सकते? कहाँ ठहर सकेंगे? सारे आ जाए बाबा के पास तो इतने रखेंगे कहाँ? ना मुश्किल है ना। दिन प्रतिदिन बच्चे वृद्धि को पाते रहते हैं। इसकी भी कुछ युक्ति रचनी पड़े।
हाँ, ये सब आसपास वाले मकान भी लेने पड़ेंगे, मकान वालों से पूछेंगे, सुना कितना मांगते हैं, <laughs> बच्चे आएंगे मकान लेने पड़ेंगे, कितना पैसे लेते हैं, समय पर तो लेना पड़ेगा ना। अच्छा, पैसे की तो कोई बात नहीं, समय बड़ा नाजुक होता जाता है। बाप और बच्चे दोनों अविनाशी है, अविनाशी खजाना बच्चों को देते हैं। सुना बा, ये सब कौन कह रहा है? बहुत ढेर बच्चों को आना होगा। बाबा विचार करते हैं इतने ढेर कहाँ कर रहेंगे। अभी से बाबा को होना आ गया, कुछ नहीं था, सिर्फ हिस्ट्री हॉल। कितने ट्रेनिंग सेंटर बना था बाबा के सामने, फोटोज है ना बाबा की ट्रेनिंग सेंटर के, और कुछ नहीं था। हम्म, आज दीदी आएंगे ना सुनाएंगे। तो अभी इतने सारे बच्चे शांतिवन सोच भी नहीं सकते। <laughs> ये जब बना था कौन सा यूनिवर्सल पीस हॉल, सोचा ये कैसे भरेगा, मतलब तो इतने ढेर बच्चे आएंगे, लेकिन बाबा को तो देखो कितना होना था। अच्छा, फिर बाबा क्या कहते हैं, तुम फिक्र क्यों करते हो, वेट एंड सी, आज का स्लोगन है। कुछ भी बात होती नहीं, कैसे होगा क्या होगा, वेट एंड सी। तुम पढ़ते रहो, मन मना भव। तुम बच्चों को ये ख्याल में रखना है कि अभी हमको कर्मातीत अवस्था में जाना है, सतो प्रधान बनना है, ठीक है। एक ही ख्यालात, मुझे सतो प्रधान बनना है बस। फिर बाकी सारी ख्यालात बाबा अपने आप, बाबा को बोल दो वो सब। हम्म, ये हमारा डील है बाबा के साथ, तुम ये करो, ये तुम्हारी आउटलुक है, एरियाज है, मेरा वो हो जाता है ना, वो क्या बोलते कम घरों में भी ये इतना तुम देखो, इतना तुम देखो, ये इतना वो देखेगा, इतना मैं।
एडजस्टमेंट कर
तो बाबा के साथ सभी ने डील की है कि ये बाबा ये ये आपको देखना है, ये मैं देखूंगी। डील की है, नहीं डील की है तो आज का पुरुषार्थ है, डील कर लो कि मुझे क्या करना है वो मैं करूंगी, बाबा आपको क्या करना है वो आप करो। वेट एंड सी। तुम बच्चों को एक ही ख्याल रखना है, कौन सा? कर्मातीत अवस्था में जाना है, सत्व प्रधान बनना है, याद से ही पावन बनेंगे। बाबा बात तो बहुत सहज बताते, अति सहज है, सिर्फ बाबा को याद करना है। देखो गाय के बच्चे को जब माँ की याद आती है तो चिल्लाता है ना, वो तो जानवर है।
बच्चे को आती है ना माँ की याद तो कितना चिल्लाता है। तुम बच्चों ने भी रड़िया मारी ना, कितनी आवाजें लगाई, याद आता है? क्या किया? मंदिरों में गए, जोर जोर से घंटा बजाया, बहुत जोर जोर से जितना हो सके। फिर हम रामायण पढ़ते थे, बहुत जोर जोर से बोलते थे, इतना बोलते थे, इतना जोर से कि अगला दिन गला पूरा बंद हो जाना चाहिए। मतलब ये लक्ष्य ही होता था। बोला था सबने, जोर जोर से बोला था। कौन है हमारी नई नई माता आई है ना, ज्वाइन हुई है, कितना जोर जोर से बोला।
जब अखंड रामायण होती है ना तो उसमें इतना जोर से और जल्दी जल्दी पढ़ना पड़ता था कि गला ही बैठ जाता था।
हाँ। नहीं, वो एक लक्ष्य भी होता था। <laughs> और मन आवाज, ये वो आवाज, कौन सी आवाज है वो, ढोलक और ये मजीरा, जोर जोर से कि जैसे बेचारे को सुनाई नहीं दे रहा हो शिव भगवान को। इसलिए यहाँ क्या एकदम साइलेंस। तो बाबा कहते हैं रड़िया मारी थी ना, आगे चल बहुत चिल्लाएंगे, बहुत याद करेंगे। तुम बच्चे तो अब जानते हो कि बाबा आया हुआ है। जोर से तब भी बोलना पड़ता है जब दिल की आ, दिल का तार नहीं मिलता है ना किसी के। कहते क्रोध मतलब क्या, क्रोध में क्यों जोर से बोलते? क्योंकि अंदर से इतनी दूरी हो जाती है तब जोर से बोल जाते हैं। तो परमात्मा को भी इसलिए जोर से बोलना पड़ता था क्योंकि अंदर से बहुत दूरी थी हमारी उसके साथ, तब जोर फिर आवाज से बोलना पड़ता था। अब इसलिए हमको आवाज करना है, हमको तो संकल्प भी नहीं करना होता है ना, अब तो ये स्टाइल है ना हमारा। नेचुरल कैलामिटीज आनी है, सब आपस में लड़ते झगड़ते रहते, कितना खर्चा कर बॉम्ब्स बनाते हैं, बहुत पैसा जाता है, खर्चा तो होता है ना, इतना खर्चा कहाँ से लाए? डरते भी है मौत से, फिर भी बॉम्ब्स बनाना तो बंद नहीं करते। बॉम्ब्स की लड़ाई लगी चलेगी। अभी बनाते ही ऐसे है कि जो बम गिरे और मनुष्य मर जाए। चीज बनाने में पहले टाइम लगता है, फिर तो मिनट मोटर जल्दी जल्दी बनाते जाते हैं। बॉम्ब्स भी कोई थोड़े बनेंगे क्या? तुम बच्चे जानते हो इस पुरानी सृष्टि का विनाश होना है, अब बेहद के बाप से वर्षा लेना है। गीता है तुम भारतवासियों का देवी देवता धर्म का शास्त्र, बाकी तो छोटे छोटे हैं, उनका कोई गायन नहीं। ब्राह्मण धर्म है सबसे उच्च, ब्राह्मणों का काम है कथा सुनाना। तुम कह सकते हो हम ब्रह्मा कुमार कुमारिया है, ब्रह्मा के बच्चे, हमको डाडे का वर्षा मिल रहा है। अच्छा, मीठे मीठे सिके लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी
रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते।
रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते।
हम
हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते।
हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार, नमस्ते, गुड मॉर्निंग। Thank you Baba.
बाबा वाह शुक्रिया बाबा शुक्रिया।
धारणा के लिए सार है, ड्रामा के हर रास को जानते हुए किसी भी बात की फिक्र नहीं करनी है। आज का टेक अवे मैसेज है। ड्रामा के हर राज को जानते हुए किसी भी बात की फिक्र नहीं करनी है। पढ़ाई पढ़ते रहना है। मन मनाभव होकर कर्मातीत बनने का ख्याल रखना है। स्वयं को सतो प्रधान बनाना है। दूसरा है, हम आत्मा शिव बाबा की संतान आपस में भाई भाई है। शिव बाबा से वर्षा ले रहे हैं, इस खुशी में रहना है। शिव बाबा से वर्षा ले रहे, इस खुशी में रहना है। वरदान है, हर शिक्षा को स्वरूप में लाकर मजबूत सबूत देने वाले सपूत व साक्षात्कार मूर्त भव। हर शिक्षा को स्वरूप में लाकर सबूत देने वाले सपूत व साक्षात्कार मूर्त भव। जो बच्चे शिक्षाओं को सिर्फ शिक्षा की रीति से बुद्धि में नहीं रखते, लेकिन उन्हें स्वरूप में लाते हैं, वह ज्ञान स्वरूप, प्रेम स्वरूप, आनंद स्वरूप स्थिति में स्थित रहते हैं। जो हर पॉइंट को स्वरूप में लाएंगे वही पॉइंट रूप स्थिति में स्थित हो सकेंगे। हर पॉइंट को स्वरूप में लाएंगे तो पॉइंट रूप में हो जाएंगे। अंडरलाइन, पॉइंट का मनन अथवा वर्णन करना सहज है, लेकिन स्वरूप बन अन्य आत्माओं को भी स्वरूप का अनुभव कराना यही है सबूत देना, अर्थात सपूत व साक्षात्कार मूर्त बनना। तो ये आज हर शिक्षा को स्वरूप में लाना है, तो फिर उसको कहेंगे पॉइंट रूप। हर शिक्षा को स्वरूप में लाना, पॉइंट रूप, पॉइंट को स्वरूप में लाना तो पॉइंट रूप। तो मैं पॉइंट रूप आत्मा हूँ, इसको कहेंगे सबूत देना, इसको कहेंगे साक्षात्कार मूर्त, इसको कहेंगे सपूत। तो पॉइंट रूप, मैं पॉइंट रूप आत्मा हूँ। मतलब जैसे ये याद करेंगे तो पूरा वरदान भी याद आ जाएगा और हमारे क्या मुझे करना है वो याद आएगा। इसलिए स्वमान रखते हैं, मैं दिव्य प्रकाश हूँ, ये तो हूँ, मैं पॉइंट रूप आत्मा हूँ। स्लोगन है, एकाग्रता की शक्ति को बढ़ाओ तो मन बुद्धि का भटकना बंद हो जाएगा। एकाग्रता की शक्ति को बढ़ाओ तो मन बुद्धि का भटकना बंद हो जाएगा। आज का अव्यक्त इशारे है, अपनी शुभ भावना, श्रेष्ठ कामना, श्रेष्ठ वृत्ति से, श्रेष्ठ वाइब्रेशन द्वारा किसी भी स्थान पर रहते हुए मनसा द्वारा अनेक आत्माओं की सेवा कर सकते हो। इसकी विधि है लाइट हाउस माइट हाउस बनना। इसमें स्थूल साधन, चांस व समय समय की प्रॉब्लम नहीं है। सिर्फ लाइट माइट के संपन्न से संपन्न बनने की आवश्यकता है। ये है, ये, ये अभी का था ना, ये दो पिछले हफ्ते से मुरली का था। लाइट हाउस माइट हाउस बनो और हो जाएगा, ये आज के संदेश में और क्लियर हो जाएगा। तो ये और मम्मा का पॉइंट है आज का एटीन्थ है ना। मम्मा ने मम्मा ने कभी श्रीमत में अपनी मन मत मिक्स नहीं की। मेरा विचार यह है, देखो श्रीमत में मत मिक्स करना, मेरा विचार यह है, मैं यह समझती हूँ, यह मम्मा ने कभी नहीं कहा, परंतु बाबा ने यह कहा है, बाबा ने यह समझाया है। वह भी बताने में ऐसा रस जो हरेक की हरेक को सहज समझ में आ जाए कि बाबा ने किस रहस्य से कहा है। मैंने, मुझे, मेरा ये विचार है, मैंने, बाबा ने ये कहा है, ऐसे मम्मा के समान हर कदम श्रीमत प्रमाण उठाने हैं। तो ये है मम्मा के महावाक्य। अच्छा जी, क्या है?